हेलो दोस्तों आज जो मैंने कोश्चन लिया है यह यूपी बोर्ट 2018 में कोश्चन आ रखा है काफी बच्चों का काफी बच्चों का यह डाउट भी था चुकि उनसे सॉल्व नहीं हो पाया था तो यह कोश्चन मैं आज सॉल्व करका आप लेको दिखाऊंगा कि कैसे इसे 10 a by 1 minus eč plus quit a by 1 minus 10 a और इसको प्रूव करना हमें 1 plus 성k into cosk अब देखिए दोस्तों यह होता है LHS और इसके इधर वाले का हम बोलते है right hand side मतलब RHS इसको बोलते हैं LHS इसको बोलते है आरईस अब दोस्तों हम इधर इसको भी solve कर के यह ला सकते हैं या इसे भी solve कर के यह ला सकत सुकित कि जादा इधर हमें देख रहा है, जादा टर्म हम इधर देख रहा है इसलिए हम S इसको solve करें और RHS के equal करें अब देखना है दोस्तों हमें इस question को solve कैसे करना है तो हम देखना है दोस्तों इसमें tan दे रखा है हम एक काम कर सकते हैं सब को एक टर्म में चेंज कर ले ताकि हमें कुछ दिखे की कैसे सॉल्फ करते हैं तो चलिए दोस्तों हम कैसे कहेंगे तो देखिए दोस्तों कैसे कहेंगे यह दोस्तों हमारा LHS है ठीक है अब हम क्या करते हैं LCM ले लेते हैं 10A यह नीचे LCM तो 10A माइनस 1 यह 10A अब उपर चला जाएगा तो 10A यह भी हो जाएगा ठीक है दोस्तों यह 10A नीचे आ जाएगा तो 1 by 10A into 1-10A ठीक है दोस्तों अब हम देख रहें दोस्तों हमें LCM लेना परेगा नीचे यहाँ 1-10A है यहाँ 10A-1 तो इसे भी हमें similar बनाना परेगा इसको प्लस कर देंगे ठीक है दोस्तो तो देखिए दोस्तो यहां यह उपर हो जाएगा 10a2a by 10a-1 अगर हम यहां माइनस दे देते हैं तो यह देखिए क्या हो जाएगा 10a into 10a-1 यह हो जाएगा ठीक है अब हम LCM ले लेते हैं इसका तो यह हो जाएगा 10a-1 into 10a अब इसमें से common ले लेंगे तो यहां जाएगा 10qa यह दोस्तो हो जाएगा अब दोस्तो यहां से आगे solve करने के लिए हम यह formula use करना पड़े गया जो होता है aq-bq का formula aq-bq क्या होता है a-b into a square plus ba square plus a b हम दोस्तो अब यह use करना पड़े गा यहां पर इस question से आगे बढ़ने के लिए तो 10q-1 क्या कर सकते हैं इसको नहीं लिख सकते हैं 10a-1 into a square मतलब 10a square ba square मतलब इसका square 1 plus 10 of a अब नीचे की टर्म तो यह है 10a-1 into 10 of a अब देखने हैं दोस्तो इस टर्म से यह टर्म कट गया हमारे पास क्या बचे गया 10 square a plus 1 plus 10 of a by 10 a अब डिभाइड कर देंगे दोस्तो तो यह हमारे पास आजाएगा 10 a plus 1 by 10 a और इससे यह 1 अब हमें फिर से पता है दोस्तो 10 a हो गया 1 by 10 a क्या होता है cot a और यह कितना 1 का 1 ठीक है दोस्तो अब यह हमारा LHSC चलता है ठीक है अब इसके बाद हम कैसे solve करें तो हमें पता है tiny होता है sin a by cos a cot a क्या होता है cos a by sin a और यह 1 का 1 ठीक है दोस्तो अब हम क्या करेंगे इससे लेंगे LCM cos a और sin a का LCM हो जाएगा sin a into cos a cos a तो उपर आजाएगा दोस्तो यह sin a square यह cos square a और यह दोस्तो तो पता है sin a into cos a ठीक है दोस्तो अब हमें पता है sin a square a और cos square a की value कितनी होती है sin a square a plus cos square a यह इसकी value होती ही 1 तो इसकी value हम यहाँ पर 1 पुट कर देंगे sin a square a plus cos square a इसकी value होगी 1 यह हो गया sin a into cos a और नीचे हमारे पास बचेगा sin A into cos A हम इसे divided कर देगे तो यह term क्या हुआ जागा sin A into cos A और यह 1 ठीक है, दोस्तो, आँप में लग रहा है हम выбor answer के करीभी पहुँच रहे दोस्तो अब देखें, one by sin A into one by cos A, तो one by sin A क्या होता है cos sec of A one by cos A क्या होता है, दोस्तो यह वाला term one by cos A तो दोस्तो अब जैसा कि हम देख सकते हैं यही तो हमें निकालना था यही तो हमने निकाल दिया यही तो हमारा RHS है तो दोस्तो यहाँ पर क्या होगा है Hence, Proved, Allegious, Equal to RHS ठीक है दोस्तो यही तो हमें प्रूफ करना था अब कैसे किया हमने एक पर फिर से आपको पूरी तरह समझा देए देखे दोस्तो यह हमें दे रखा है LHS और यह हमें RHS निकालना है तो हम LHS से स्टार्ट करते हैं अब चुकि TAN A और कॉट A अलग-अलग दे रखा है तो हम किसी एक ही फॉर्म में चेंज करेंगे तभी को सॉल्व कर पाएंगे तो मैंने क्या करा है को चेंज कर दिया वन बाई टैने लेखके और इस को भी लिख दिया वन बाई टैने ठीक है तो मैंने क्या किया यहां पर माईनस लगा दिया और इसको 1-10 न को 10A-1 बीखको दिया अब यहां पर फिर से दोस्तों मैंने इसका स्टीन ले लिया और यहां उपर 10Q- A-1 अब देखिए इस से आगे स्टार्व करने के लिए हमें लगा दिया aq-bq aq-bq क्या होता है a-b into a square plus b square plus a b तो यहाँ पर लगा दिया 10q-10q a-1 कितना होजाग a-b a-b मतलब 10a-1 आगे a square मतलब 10a square b square मतलब 1 और a b मतलब इन दोनों को multiply करके 10a लिख दिया ठीक है नीचे तो वही रहागा ठीक है 10a और 1 by 10a और प्लस यह बना गया ठीक है यह 10a आगया 1 by 10a क्या होता है cot a इतना तो हमें पता है फिर 1 आ गया ठीक है ठीक है अब यहाँ पे भी इतना solve करने के बाद भी हमारा answer नहीं आता है फिर हम क्या करेंगा 10a को सेंच करते हैं के sign by cos से लिए कोस को लख देनके cos by sin दोस्तों ठीक है अब ओपर वह स्वेरा सब्सक्राइब को सकादे कॉसthen दोस्तों आप उपर होगा के साइन स्कॉरर के और कोस स्कॉरर की इसकी वेली ठीक होती उन्वाइ साइन एको ही बोलते हैं को सेke यहां फॉल करना था दोस्तों दोस्तों दोतीन फ़ॉर्मूले का यूज गुआ है इसमें एक तो आपको पता होना चाहिए एक यू माइनस भी कि यह important है दोस्तों पेपर में बच्चों यहीं पर भज जाते हैं इसके बाद यहां तक आके वो solve नहीं कर सकते हैं तो यह formula आपके लिए काफी important है दोस्तों यह आपको पता ही होना चाहिए जब यह आप इस question में आ तो आप अच्चेस देखें एकात बार solve करें और फिर समझ जाएंगा दोस्तों ठीक है दोस्तों कल फिर मिलते हैं न्यू कोस्चन के साथ तब तक के लिए ओने के लिए कर दोड़ से था। उक्वबन पाने के साथ प्ती नहीं प्ती प्रिट ओनेंगा